हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ये जो CURRENT AFFAIRS है, पिछले छः महीने के CURRENT AFFAIRS को मैंने यहाँ पे इस प्रेजेंटेशन में रखा है और आने वाले कोई भी एग्ज़ाम हो, कोई भी COMPETITIVE EXAM हो जिसमें CURRENT AFFAIRS पूछा जाएगा वो आपके काम में आएगा। ये तो हुई पहली बात। दूसरी बात, वीडियो जो है आपको बाइलिंगुअल में मिल जाएगी, मैं हिंदी में भी बताता रहूँगा। You don't need to worry about कि आप हिंदी में इसे समझ पाओगे या नहीं। बहुत ही सिंपल इंग्लिश में चीज़ों को रखा गया है ताकि आप सारी चीज़ों को आसानी से समझ पाओ। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन क्या है, in which city is the G twenty foreign ministers meeting being held. आपको बताना है कि जी ट्वेंटी के जो सारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, हर देश के अलग-अलग जो कि जी ट्वेंटी के मेंबर हैं, उनकी मीटिंग कहाँ पे कराई गई है? मुंबई, कोलकाता, न्यू दिल्ली या फिर गोवा में। यहाँ से आप सबसे पहले जी ट्वेंटी का लोगो देख सकते हो जो कि इंडिया के द्वारा तैयार किया गया है। लोटस है, शायद CURRENT AFFAIRS में ये पूछ भी लिया जाए तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। और इसका टैगलाइन क्या है, वन अर्थ वन फैमिली और वन नेचर, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा आप। फिलहाल इसका जो राइट आंसर है आप यहाँ से देख पाओगे, न्यू दिल्ली। कहाँ होगा? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में सारे फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग कराई गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, Apple company has launched its first store in India in which city. देखिए एप्पल स्टोर का मतलब क्या होता है पहले वो समझ लीजिए। हम लोग एप्पल के फ़ोन जो है चाइना में हो, हो सकता है कि वो प्रोड्यूस हुआ हो या फिर अमेरिका में या फिर किसी अन्य कंट्री में, लेकिन अब क्या होगा ना कि एप्पल जो है ना इंडिया में अपने फ़ोन को मैन्युफैक्चर करेगा, इससे इंडियंस को रोज़गार मिलेगा। तो फिलहाल इंडिया में ये सारे इवेंट हुए हैं, इंडिया में पहला स्टोर खोल दिया गया है और आने वाले समय में आपको और भी अन्य अन्य शहरों में जो है स्टोर दिखाई पड़ेंगे। तो फिलहाल आंसर क्या होगा, चेन्नई, न्यू दिल्ली, कोलकाता या फिर मुंबई में। तो यहाँ से आप इसका राइट आंसर देख पाओगे, बीबीसी का आर्टिकल है एप्पल इन मुंबई, यानी कि एप्पल स्टोर जो है वो कहाँ खुला है, मुंबई में। अब देखिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे नत्थी है जो कि मैं आपके साथ साझा करूँगा। यहाँ पे आप देख पाओगे टिम कुक जो कि अभी क्या है, एप्पल कंपनी के सीईओ हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, एज पर आईएमएफ। देखिए आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है, हेडक्वार्टर कहाँ है, नीचे कमेंट करके आप बताइएगा। आपके लिए ये सवाल मैं छोड़े जा रहा हूँ, नीचे कमेंट करके आपको बताना है आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ पर है। Which country has the potential to contribute 15% of the global growth in 2023? यानी कि ये कंट्री अकेले ना पूरे ग्लोबल ग्रोथ की 15% जो है यहाँ से कंट्रीब्यूट की जाएगी। आपको उस कंट्री का नाम बताना है, चाइना, इंडिया, ब्राज़ील या फिर जापान। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है यहाँ से आप देख पाओगे आईएमएफ की जो चेयरमैन है इन्होंने इंडिया को कहा है कि ये ना ब्राइट स्पॉट है जहाँ पे इकोनॉमिक्स फेल नहीं होने वाली है। एक्चुअली क्या है ना, आपको पता ही होगा हर जगह पे अभी खबर आ रही है कि इकोनॉमी जो है स्लो डाउन हो रही है। जो जी सेवन कंट्रीज़ है वहाँ पे जापान को भी इंक्लूड कर लिया गया है, जहाँ पे इकोनॉमी बहुत जो ग्रोथ है, डेवलपमेंट ग्रोथ है वो बहुत स्लो चल रही है, लेकिन इंडिया जो है बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहा है। इवन चाइना को पीछे छोड़कर इंडिया जो है अभी अच्छे परफॉर्मेंस दे रहा है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? 15 परसेंट ग्लोबल कंट्रीब्यूशन कौन करने वाला है? इंडिया। ऑप्शन बी आपका क्या होगा? बिल्कुल एब्सोल्यूट करेक्ट होगा, बी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। एक और बात, आपने क्वेश्चंस के पैटर्न देख लिया, अगर आपको इसकी एक और सीरीज चाहिए जहां से आप ना और भी क्वेश्चंस को देख सको और आपके CURRENT AFFAIRS की जो स्किल है या फिर ज्ञान है वो ज़्यादा मजबूत हो पाए, तो नीचे कमेंट करके आप पार्ट टू जरूर लिख दीजिएगा, पार्ट टू जरूर लिखिएगा ताकि इस पर पार्ट टू बनाई जा सके। तो चलिए देखते हैं, which country targeted Iran's oil and, देखिए आपको ईरान के जो ऑयल हैं और पेट्रोकेमिकल हैं इसको टारगेट किया है न्यू राउंड ऑफ सैंक्शन। देखिए आपको बताना है कि वो कौन सी कंट्री है। यूके ने टारगेट किया है, इंडिया ने टारगेट किया है, यूएसए ने किया है या फिर चाइना ने किया है। तो यहाँ से आप देख पाओगे US hit with new sanction on shipping and petrochemical. देखिए यूएस ने कह दिया भैया कि आप अपने पेट्रोकेमिकल को अलग-अलग कंट्री में नहीं बेच पाओगे, शिपिंग पे इन्होंने सैंक्शन लगा दिया है। देखिए अमेरिका के सैंक्शन को अगर आप ओवरकम करने की कोशिश करोगे तो अमेरिका आपके साथ बिजनेस करना बंद कर देगा, डॉलर की आपके साथ प्रॉब्लम आ जाएगी। तो अन्य कंट्री के साथ जो आप बिजनेस करते हो, ट्रेड करते हो, उसमें बहुत सारे इशूज़ आपको देखने को मिलेगा। इसलिए जो है ना यूएसए के सैंक्शन को बहुत सारी कंट्री मानती है और यूएस ने सैंक्शन लगा दिया, इसका मतलब है यूरोपियन कंट्री के साथ आप बिजनेस तो ना के बराबर ही कर पाओगे। तो इसलिए लगभग लगभग कंट्रियाँ जो है यूएस को सैंक्शन को मानती है। आगे बढ़ते हैं, India has signed MOU यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है इंडिया ने किस कंट्री के साथ साइन किया है, जिसमें सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन और इनोवेटिव पार्टनरशिप के लिए जो है इंडिया ने इस कंट्री के साथ साझेदारी करी है। उस कंट्री का नाम बताना है, जापान, फ्रांस या फिर ऑस्ट्रेलिया या यूएसए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। फिलहाल मैं आपको ये आर्टिकल दिखा दूँ, यहाँ से देख लो, यहाँ से आप देख पाओगे और यहाँ पे आपको इंडियन मिनिस्टर की पिक्चर दिख रही होगी, इनका नाम है पीयूष गोयल, जो कि हमारे ट्रेड मिनिस्टर भी है। और इंडिया और यूएस ने जो है एक पैक्ट साइन किया है सेमीकंडक्टर सप्लाई का, यानी कि सॉरी ऑस्ट्रेलिया नहीं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यूएसए। इंडिया और यूएसए ने इस पर साइन करा है कि जो भी सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन है उसको जो है और अच्छे से हम लोग मिलकर आगे बढ़ाएंगे। फिलहाल आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अल मोहम्मद अल हिंदी 23 इंडिया और किस कंट्री के साथ ये एक्सरसाइज करी गई है, कंडक्ट कराई गई है। देखिए एक्सरसाइज का मतलब है दोनों कंट्री की मिलिट्री जो है एक साथ मिलकर युद्ध अभ्यास करती है। तो उस कंट्री का नाम आपको बताना है, क्या वो यूएई है, सऊदी अरबिया है, कतर है या फिर ओमान है। देखिए ये आपको हिंदी और अरेबिक दोनों का मिक्सचर मिल रहा होगा, इससे आपने चीज़ों को समझ लिया होगा, डिकोड कर लिया होगा। लेकिन चारों ऑप्शन आपको इस तरह से मिले हैं कि आप जो है किसी एक के साथ नहीं जा सकते हो, यानी, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ से आप आर्टिकल भी देख सकते हो, इंडियन नेवी फोर्सेस जो रॉयल सऊदी नेवल है उसके साथ ये पार्टनरशिप करी गई है, उनके साथ ये एक्सरसाइज करेगी, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, सऊदी अरेबिया, बी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। Who has acquired Switzerland Credit Suisse bank facing a financial crisis. ये ये जब शुरू हुआ ना, ये सारी चीज़ें, जब ये क्राइसिस शुरू हो चुकी है, अमेरिका में स्लो डाउन आना शुरू हो चुका है। आंसर तो आपको लगभग लगभग मिल गया होगा। ये अमेरिका की बैंकिंग कंपनी है जो कि एक्चुअली इन्होंने इतने कर्ज बांट रखे हैं कि रिकवर ये कंपनी कर नहीं पा रही है। अब लोग पैसे निकाल रहे हैं जिसके कारण बैंक डूबने के कगार पर है। इंडिया में भी जब भी बैंक के साथ ऐसा इशू आता है तो उसे दूसरे बैंक के साथ मर्जर कर दिया जाता है ताकि जो दूसरे बैंक हैं उसको जो है संभाल सके, उसके सारे प्रॉब्लम को ठीक कर पाएँ। तो फिलहाल राइट आंसर क्या होगा? H S B C, Standard Chartered या यू बी एस ग्रुप या फिर बैंक ऑफ अमेरिका। तो यहाँ से आप राइट आंसर देख पाओगे। U B S to buy, देखिए क्रेडिट, ये जो क्रेडिट सुइस है ना, इसको 3.2 बिलियन में इसे खरीद लेगी। समझ रहे हो मेरी बात को? यानी कि 3.2 बिलियन में कौन खरीद लेगा? एच, ये जो यू बी सी ग्रुप है ये क्रेडिट सुइस को खरीद लेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, आईएमएफ का फुल फॉर्म मैंने आप लोगों से पूछा था। यहाँ से आप, सॉरी, आईएमएफ का फुल फॉर्म नहीं, मैंने आप लोगों से आईएमएफ का जो हेडक्वार्टर है वो पूछा था। यहाँ पे पूछा गया है question, delivered how many billion dollars of bail out package to financial crisis. देखिए श्रीलंका में फाइनेंशियल क्राइसिस आ चुकी थी और आईएमएफ पैसे दे रहा था। अब इसने कितने पैसे दिए हैं बेल आउट पैकेज के दौरान? 10 बिलियन, 20 बिलियन, 3 बिलियन या फिर 1 बिलियन। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो यहाँ से आप देख पाओगे 3 बिलियन डॉलर जो है बेल आउट पैकेज जो है श्रीलंका को प्रोवाइड किया गया है। एक और बात याद रखिएगा, श्रीलंका के अभी के करंट प्रेसिडेंट और प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका कौन है, बार बार ये जो है क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Recently which country announced a 75 billion dollar plan for Indo Pacific? Indo Pacific के लिए 75 बिलियन डॉलर का प्लान किसने प्रपोजल किया है या अनाउंस करा है? अब यूएसए यानी कि अमेरिका ने, इंडिया ने, जापान ने या फिर चाइना ने। देखिए आपको पता ही होगा कि चार कंट्री मिलकर ना यहाँ पे ये जो क्वाड का गठन करती है, क्वाड आपको पता ही है, क्वाड में कौन-कौन कंट्री आती है? चाइना आएगा, चाइना नहीं आएगा, चाइना को काउंटर अटैक करने के लिए इंडिया, जापान, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया एक साथ मिलकर हाथ इन लोगों ने बढ़ाया है कि इंडो पैसिफिक को जो है श्रीलंका, ये चाइना से जो है बचाना है। तो किसने 75 बिलियन डॉलर की बात करी है यहाँ पे? तो इसका जो राइट आंसर होगा चाइना अनाउंस, यानी कि ये 75 बिलियन डॉलर जो है इंडो पैसिफिक के रख रखाव डेवलपमेंट के लिए खर्च करेगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was awarded the Order of Australia? आपको बताना है कि किसको ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया, यहाँ से आप इनके जो अवार्ड है उसे देख पाओगे, दिया गया है। गौतम अडानी को दिया गया है, रतन टाटा को दिया गया है, मुकेश अंबानी को या फिर नरेंद्र मोदी को। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B, Ratan Tata, Tata company के चेयरमैन। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे। द मैन बहुत बेहतरीन इंसान है जिन्होंने पूरे इंडिया को जो है प्राइड प्राउड फील कराया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
When is the world tuberculosis day, यानी कि टीबी डे, सीधा सीधा समझ लो कि कब मनाया जाता है, आपको बताना है डेट। मार्च 18, मार्च 20, मार्च 22 या मार्च 24 को। तो देखिए इसका आंसर आप यहाँ से देख पाओगे, यहाँ से आपको फोटो भी दिख रहा होगा। वर्ल्ड जो टीबी डे है वो सेलिब्रेट किया जाता है एक्चुअली ट्वेंटी फोर्थ मार्च को, लोगों में अवेयरनेस फैलाई जाती है ट्वेंटी फोर्थ मार्च को। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। विथ विच कंट्री, यानी कि यूपीआई का जो क्रॉस ओवर बॉर्डर कनेक्टिविटी है ये किस कंट्री के साथ इंडिया ने साइन कर रखा है, यानी कि यूपीआई आपको इस कंट्री में भी देखने को मिल जाएगा, जापान में, मलेशिया में, सिंगापुर में या फिर कतर में। तो इसका राइट आंसर होगा सिंगापुर। सिंगापुर के साथ हम लोग बहुत चीज़ों को टाई कर रहे हैं, हम लोग सिंगापुर के सैटेलाइट को भी लॉन्च कर रहे हैं। आगे भी प्रश्न आपको मिलेंगे इस तरह के। यूपीआई के साथ जो है हम लोगों ने सिंगापुर के साथ टाई अप करके रखा है। यहाँ से आप नरेंद्र मोदी की फोटो भी देख पाओगे। India US link digital payment system to cross border transactions, right answer क्या हो जाएगा आपका? सिंगापुर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और ये क्वेश्चन ना अपने आप में आयरनी है। सपोज करके देखो, यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम, यानी जिसे आप बोलचाल की भाषा में इंग्लैंड या ब्रिटेन बोलते हो, इसने इंडिया पे राज करा 200 साल तक, पाकिस्तान पे भी राज करा ऑटोमेटिक, पाकिस्तान और इंडिया एक ही कंट्री थे। लेकिन अब देखो यहाँ पे स्कॉटलैंड, वहाँ के जो फर्स्ट मिनिस्टर हैं, फर्स्ट मिनिस्टर क्यों कहा जाता है इसके बारे में भी बात करेंगे। फर्स्ट मिनिस्टर वहाँ पे पाकिस्तान के मूल निवासी थे, वो बन चुके हैं। और यूके के प्राइम मिनिस्टर कौन है? इंडिया के मूल निवासी ऋषि सुनक। और यहाँ से देखिए फर्स्ट मिनिस्टर की कहानी मैं आपको बता देता हूँ, वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो ब्रिटेन के ही प्राइम मिनिस्टर होते हैं, और यहाँ का जो हेड ऑफ स्टेट होता है उसे फर्स्ट मिनिस्टर कहा जाता है। कहीं कहीं पे प्रेसिडेंट कहा जाता है, कहीं प्राइम मिनिस्टर कहा जाता है, लेकिन इस कंट्री में फर्स्ट मिनिस्टर कहा जाता है। तो देखिए हमजा यूसुफ जो कि पाकिस्तान ओरिजिन के हैं, आप इनकी फ़ोटो भी देख पाओगे। और यहाँ से आप देखिए बीबीसी की आर्टिकल भी था, हमजा यूसुफ हिट्स, देखिए ये जो है कैंपेन किया इन्होंने और ये फर्स्ट मिनिस्टर बन चुके हैं। फिलहाल हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा। Which country has recently join the global initiative the agriculture innovation mission for climate. देखिए एग्रीकल्चर इनोवेशन करा जा रहा है, यानी कि नए नए तकनीक को ईजाद करा जा रहा है क्लाइमेट को बचाने के लिए। सीधी सीधी बात है, जलवायु को बचाने के लिए वो कौन सा कंट्री है? पाकिस्तान है, इसराइल है, इंडिया है या फिर मैक्सिको है। देखिए यहाँ से आप देख पाओगे चीज़ों को। USA welcomes India joining agriculture innovation mission for climate, यानी कि इंडिया ने ना एग्रीकल्चर को जो इनोवेटिव ढंग से करने का प्लान तैयार करा है और इसे ज्वाइन करा है। यूएस ने कहा वेलकम भाई, आप अच्छा काम कर रहे हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया, यानी कि ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। फिलहाल जाएंगे हम लोग अगले प्रश्न की ओर। India recently signed a defence cooperation agreement with which European country, यानी कि हम लोगों ने किस यूरोपियन कंट्री के साथ डिफेंस कॉपरेशन एग्रीमेंट साइन करा है? बेलारूस, रोमानिया, फिनलैंड या आइसलैंड के साथ? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, इंडिया और रोमानिया ने साइन कर लिया है एग्रीमेंट कि हम लोग जो है आर्म फोर्स, यानी कि जो भी दिक्कत आएगी एक दूसरे को हम लोग हेल्प करेंगे, आगे बढ़ाएंगे एक दूसरे को। रिसेंटली तुर्की, देखिए अब टर्की से इसका नाम बदलकर तुर्की हो चुका है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस कंट्री ने अपना नाम बदल लिया है, तो टर्की अब जो है अपने आप को तुर्की बुलाएगा। Recently Turkey approved the NATO membership of which country, यानी कि देखिए तुर्की जो था ये जो है इस पे कुंडली मारकर बैठा हुआ था, ये अप्रूव नहीं कर रहा था। नाटो का अगर आपको मेंबर बनना है तो सारे कंट्री जो पहले से बने हुए हैं, एग्जिस्टेड, एग्जिस्टेंट मेंबर हैं, वो अगर बोल देंगे हाँ तभी आप उसमें शामिल हो सकते हो। तो तुर्की ने इस पे कुंडली मार के बैठा हुआ था कि ये बोल रहे थे कि मैं अप्रूव नहीं कर रहा, तो फाइनली इन्होंने हामी भर दी है यूएस के प्रेशर में। तो उस कंट्री का नाम आपको बताना है। तो देखिए ये कंट्री ना बार बार नाम में आ रहा था, ताइवान और साउथ कोरिया का तो कोई लेना देना है नहीं, राइट आंसर हो जाएगा फिनलैंड। फिनलैंड आगे आपको देखना और भी कंट्रीज यहाँ पे नाटो को, नाटो की सद-, सदस्यता जो है ज्वाइन करते हुए आपको दिखेंगे। फिलहाल यहाँ से देख लो, Turkey approve Finland NATO membership bid. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Which country recently held a referendum on a new constitution, यानी कि किस देश ने जो है ना अपने नए संविधान के लिए यहाँ पे रेफ-, रेफरेंडम करवाया है, यानी कि जनमत संग्रह कराया है और पता करने की कोशिश करी है कि नया संविधान की देश को ज़रूरत है अथवा नहीं। श्रीलंका, उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान या पाकिस्तान। तो देखिए पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं हुआ है, श्रीलंका में भी नहीं हुआ है, अफगानिस्तान में तो संविधान है या नहीं पता नहीं। फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा? उज्बेकिस्तान, यानी कि option B is the right answer. आप यहाँ से उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट को भी देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नाटो का जो थर्टी फर्स्ट मेंबर है वो कौन बन चुका है? मैंने अब भी आपको थोड़ी देर पहले बताया, फिनलैंड ने ज्वाइन कर लिया है और ये थर्टी फर्स्ट मेंबर है। याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, थर्टी, थर्टी फर्स्ट कौन है, तो राइट आंसर फिनलैंड होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which Asian country has been elected to UN statistical commission for a four year term? चार साल के टर्म के लिए यूएन ने किस कंट्री को यहाँ पे इलेक्ट करा है? इंडिया, श्रीलंका, चाइना या फिर बांग्लादेश? तो इसका राइट आंसर फिर से हो जाएगा इंडिया। इंडिया ने जो है यहाँ पे इंडिया को इलेक्ट करा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? यहाँ से देख लो, option number A is the right answer. A के साथ आपको जाना था। फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। Which country conducted the military drill operation joint sword? देखिए ताइवान को इनसर्कल करने के लिए कौन सा कंट्री जो है ज्वाइंट स्वॉर्ड चलाने वाला है? चाइना, नॉर्थ कोरिया, यूएसए या फिर जापान? तो देखिए ताइवान के साथ तो दोस्ती है यूएसए की, जापान की, नॉर्थ कोरिया और चाइना के साथ आपको डाउट हो सकता है, लेकिन होगा कौन? ताइवान के को लेकर ज़्यादा एक्स्ट्रा सेंसिटिव कौन होता है? चाइना होता है ना। चाइना ही बोल रहा है बार बार ताइवान हमारा पार्ट है, हम इसे लेकर रहेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चाइना। फिलहाल आगे बढ़ते हैं।
इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, जिसे शॉर्ट फॉर्म में ई ए एम बोला जाता है, जयशंकर, एस जयशंकर इनका नाम है। इन्होंने जो है किस कंट्री को ये प्लान करने वाले हैं, विजिट करने वाले हैं, युगांडा जाने वाले हैं। इसी दौरान ये इस कंट्री को भी विजिट करेंगे। तो आपको उस कंट्री का नाम बताना है, जिम्बाब्वे, मोरक्को या फिर साउथ कोरिया। तो देखिए यहाँ से आप आर्टिकल पढ़ सकते हो न्यू दिल्ली टाइम्स की। एस जयशंकर जो है मोजाम्बिक जाएंगे। कहाँ जाएंगे? मोजाम्बिक। युगांडा के दौरान ये मोजाम्बिक को भी विजिट करके आएंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। India, Japan and France have launched a common platform for financial assistant to which country, यानी कि इंडिया, जापान और फ्रांस ने लॉन्च किया है कॉमन प्लेटफॉर्म, जहां से फाइनेंशियल क्राइसिस जिस कंट्री में आ रही है उसे ये क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे। श्रीलंका को, यूक्रेन को, भूटान को या फिर अफगानिस्तान को। तो वो कन, उस कंट्री का नाम आपको मेंशन कर देना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्रीलंका। देखिए श्रीलंका में आप लोगों ने बहुत सारे जो है इमेजेस वहाँ से डिस्टर्बिंग इमेज आई थी, जहाँ पे प्रेसिडेंट हाउस में बहुत सारे लोग अंदर आ गए थे और प्रेसिडेंट के बाथरूम को यूज़ कर रहे थे, उनके बेड को यूज़ कर रहे थे, उनके डाइनिंग टेबल को यूज़ कर रहे थे। तो that was not a good sign. Finally अब श्रीलंका धीरे धीरे ठीक हो रहा है, हील कर रहा है अपने आप को। सूडान जो है बहुत सारे न्यूज़ में था, आपको पता ही है, वहाँ से हम लोगों ने बहुत सारे इंडियंस को वापस लाने की कोशिश इंडियन गवर्नमेंट कर रही है। आपको बताना है इस कंट्री का कैपिटल कहाँ पे है। हरारे, हरारे तो जिम्बाब्वे का है, केप टाउन ये साउथ अफ्रीका का है, खॉर्टन या फिर अंगोला। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? खॉर्टन। देख लेते हैं फिर भी एक बार। You can't imagine the smell of the dead, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। देखिए खार्तौन से ये इमेजेस आ रही है, ये आर्टिकल छप रहे हैं। फिलहाल राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रिक्स समिट 2023 में कहाँ होने वाला है? तो देखिए पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, इंडिया 10 साल 12 साल के बाद आने वाले हैं, ऐसा संभावना बन रही है। तो इंडिया में होगा डेफिनेटली। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि sorry option number A South Africa में होगा ये। I am sorry, BRICS summit जो है 2023 में ये साउथ अफ्रीका में होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, what is the currency used in Sudan. Sudan की जो करेंसी है वो क्या है? तो देखिए यहाँ से आप देख पाओगे डॉलर, पाउंड, रूपी या फिर फ्रैंक। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वहाँ पे सूडान पाउंड चलता है। देखिए यहाँ से आप इसके देखो, ये देख लो आप, सूडानिस पाउंड कहा जाता है उसे। क्या कहा जाता है? सूडानिस पाउंड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Who was the first chairman of USSR? इस क्वेश्चन को ऐसे भी आप नत्थी करके समझ सकते हो, लास्ट चेयरमैन यूएसएसआर के कौन थे? तो यहाँ से आप देख पाओगे मिखाइल या फिर स्टालिन या फिर व्लादिमीर लेनिन। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से आप देख पाओगे first and the last president of Soviet Union Mikhail Gorbachev इसका नाम है इनका, और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंडर कोप इंडिया 2023 In which state did the air force of India and America participate in a joint exercise? आपको बताना है उस जगह का नाम जहां पे इंडिया और अमेरिका पार्टिसिपेट करेगा एक जॉइंट एक्सरसाइज जिसका नाम है कोप इंडिया 2023। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल। आप यहाँ से आर्टिकल भी देख सकते हो ताकि चीज़ों को आप लॉन्ग टर्म में याद रख सको। यहाँ से आप फोटो को देख पाओगे और यहाँ से देखिए आपको दिख रहा होगा, ये देख लो वेस्ट बंगाल का आर्टिकल में नाम मेंशन कर रखा है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है टेलोस 2 जो कि लॉन्च किया गया है प्राइमरी सैटेलाइट PSLV के द्वारा, आपको बताना है ये किस कंट्री को बिलोंग करता है। मैंने आपको पहले बताया था ना, यूपीआई हम लोग किसके साथ सबसे पहले आए, सिंगापुर के साथ। तो सिंगापुर के सैटेलाइट को इसरो लॉन्च कर रहा है, इससे बहुत सारा पैसा भी बनेगा। जी हाँ, आई रिपीट, बहुत सारा पैसा भी बनेगा। और यहाँ से आप आर्टिकल की फोटो देख सकते हो। 22 अप्रैल को ये सैटेलाइट, सॉरी जो सैटेलाइट है वो लॉन्च हो चुका है। Which country has achieved the 38th spot on logistic performance index by World Bank? देखिए वर्ल्ड बैंक ना दिखाता है कि कौन सी कंट्री लॉजिस्टिक को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में बहुत अच्छी है। रैंकिंग जारी की जाती है। इंडिया ने यहाँ पे 38 स्पोर्ट्स जो है हासिल कर रखा है। 20 का राइट आंसर होगा। यहाँ से आप फोटो देख लो। अभी बहुत सारे सेक्टर में हमें काम करने की ज़रूरत है। यहाँ से आप देख पाओगे कि हम लोग कहाँ पे नीचे गिरे हैं, जिसमें कस्टम्स में जो है हम लोगों की रैंकिंग गिरा दी गई है और ट्रैकिंग और जो ट्रैकिंग होता है उसमें भी हम लोगों की रैंकिंग 3 गिरी है। लेकिन बहुत सारे चीज़ों में हम लोगों ने इंप्रूव करा है। नंबर 1 पे सिंगापुर है। नंबर 1 पे कौन है? सिंगापुर। दूसरे नंबर पे फिनलैंड, तीसरे नंबर पे जर्मनी, 7 नंबर पे कनाडा और यूएसए का जो रैंक है यहाँ पे 17 आता है। फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको बस ये बताना है which country has announced the expulsion of over 20 German diplomats as a, देखिए ये चीज़ें बार-बार होती है और हमेशा होती रहती है। आपने मेरे 2 राजदूत को बाहर निकाला, हम भी आपके 3 राजदूत को, 4 राजदूत को बाहर निकाल देंगे। ये काम कहाँ हो रहा है? तो देखिए जर्मन डिप्लोमेट्स को रसिया ने बाहर फेंक दिया है, बोला कि भाई आप यहाँ से चले जाओ। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मॉस्को, यानी कि यूएसए ने, सॉरी रसिया ने क्या कहा कि जर्मन डिप्लोमेट्स को अब यहाँ रहने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Which country launch the chat GPT rival? देखिए इन्होंने जो है अपने नाम से चैट जीपीटी बनाया है, giga chat AI chat bot. तो इनका नाम बताना है यूएसए ने, नॉर्थ कोरिया ने, रसिया ने या फिर इजराइल ने। तो यहाँ से आप देख पाओगे रसिया ने ये कंपनी बनाई है। देखिए रसिया में बहुत सारी इमेजेस आई है, एप्पल को उन्होंने अपने ब्रांड से रिप्लेस करा है, मैकडोनाल्ड को इन्होंने अपने ब्रांड से इंडोर्स करा है, लेकिन फिर भी फैसिलिटीज़ जो ये कंपनियां दे रही थी वो देना थोड़ा सा मुश्किल है इन लोगों के लिए। <clears throat> और फाइनली जाते जाते आप लोगों के लिए एक प्रश्न मैं छोड़े जाता हूं, आपको बताना है कि इंडिया से जो हम लोग इवैक्यूएट कर रहे हैं, यानी कि अपने सिटीजन को वापस बुला रहे हैं सूडान से, आपको बताना है कि इस मिशन का नाम क्या रखा गया है। नीचे कमेंट करके आप लोग इसका आंसर कीजिएगा, मैं सारे आंसर को देखना चाहता हूँ। वीडियो यहाँ तक अगर आपने देख ली है तो अगर आपको पार्ट टू चाहिए तो नीचे कमेंट करके पार्ट टू जरूर लिखिएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन नहीं दबाया है तो दबा लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक साझा करें। अपने जो भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड, उन तक जरूर पहुँचा दें। Thank you so much.